सो दोस्तों, Poco M4 Pro 5G और Redmi Note 11T 5G के लिए नया अपडेट पब्लिकली रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। लेकिन दोस्तों ये अपडेट अभी मुझे रिसीव नहीं हुआ है। मेरे पास ये Poco M4 Pro 5G है और इसमें ये अपडेट मुझे रिसीव नहीं हुआ है। तो आज मैं दोस्तों आपको बताऊंगा किस तरीके से अपडेट आपको यहाँ पर मैनुअली करना है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर मैं अबाउट फ़ोन में जाता हूँ और अपडेट चेक करता हूँ। तो यहाँ पर मुझे कोई भी अपडेट शो नहीं हो रहा है। तो मैनुअली कैसे करना है दोस्तों, इस प्रोसेस को जानने के लिए आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और ध्यान से वीडियो को देखना। तो यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा हमारे ग्रुप का। तो यहाँ पर मैंने लिंक शेयर कर दिए हैं रिकवरी रोम और ओटीए लिंक के। तो यहाँ पर हम ओटीए लिंक पर क्लिक करेंगे और जो फाइल है उसको यहाँ पर हम डाउनलोड करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखो ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई है। तो छोटी सी फाइल है ninety eight eighty four M B की। तो फाइल हो चुकी है डाउनलोड और डाउनलोड होने के बाद सिंपल हमें क्या करना है, तो फाइल डाउनलोड हो चुकी है दोस्तों। अब हमें सिंपल अपनी सेटिंग्स में जाना है, अबाउट फ़ोन में जाना है और यहाँ पर आपको इस पर सात आठ बार टैप करना है। इस तरीके से टैप karoge तो आपके एडिशनल अपडेट जो ऑप्शन है वो इनेबल हो जाएंगे। यहाँ पर आपको चूज़ अपडेट पैकेज का एक ऑप्शन नज़र आएगा, इस पर क्लिक करना है और आपने जो अभी डाउनलोड की थी रोम वो यहाँ पर शो होने लगेगी डाउनलोड फोल्डर में। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये इनकरेक्ट बता रहा है और इसको कैसे फिक्स करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फाइनली जो एरर आ रहा था उसको हम यहाँ पर इस तरीके से फिक्स करेंगे। हम यहाँ चूज़ अपडेट पैकेज पर क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों हम थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारा डिवाइस का नाम आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर डाउनलोड है और डाउनलोडेड रोम ये हमने यहाँ पर रखी हुई है, इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हो यहाँ पर ये अपडेट का ऑप्शन आ चुका है और सिंपल हम अपडेट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो ये अपडेट होने लगा है और आपके सामने ये फुल प्रोसेस होने वाला है। तो यहाँ पर ये सिंक हो रहा है हमारा अपडेट और देखते हैं कितने जल्दी से ये यहाँ पर रीबूट होकर। तो ये दोस्तों सिंक होने के बाद रीबूट होगा और फिर मैं आपको बताऊंगा इस अपडेट में क्या क्या नए चेंजेस हैं। तो अपडेट यहाँ पर सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, ये देखो यहाँ पर Miui 13.0.9.0 update हो चुका है। और अपडेट में क्या कुछ नया है दोस्तों, यहाँ पर आपको अप्रैल 2023 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है। और इसके अलावा और क्या मिला है दोस्तों, तो यहाँ पर आपको बता दूं, यहाँ पर आपको एक नया ऐप देखने को मिला है जो है कि ओपरा ब्राउज़र, और इसे आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। तो एक और ब्लोटवेयर यहाँ पर बढ़ चुका है। अब Miui 14 में देखने वाली बात होगी कि कौन-कौन से ऐप्स यहाँ पर ब्लोटवेयर में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आप एक और नया ऐप आपके यहाँ पर ऐप में आ चुका है जो कि आप अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। पहले से ही कुछ ऐसे ऐप्स पड़े हैं जो मैं यूज नहीं करता और वो अनइंस्टॉल भी नहीं कर सकता, लेकिन पीसी से ये पॉसिबल है दोस्तों। अगर आप Comment karoge तो हम पीसी से आपको बताएंगे किस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप अनइंस्टॉल कर सकते हो इन ऐप्स को जिनका आप यूज नहीं करते हो। तो अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, ये अपडेट था और मैंने आपको बता दिया है कि मैनुअली कैसे अपडेट करना है अगर आपको अपडेट नहीं मिला है तो। और फीचर्स की बात करें तो दोस्तों कुछ भी यहाँ पर चेंज तो हुआ नहीं है, सेटिंग्स में भी कुछ ज़्यादा चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा, सब कुछ सेम टू सेम है। यहाँ पर एडिशनल ऑप्शन, स्पेशल फीचर्स भी बाहर है, तो जो भी चेंज होगा वो Miui 14 में देखने को मिलेगा। इस वीडियो में इतना ही और इस अपडेट में भी इतना ही दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।